हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का gk track यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जून मंथ Current affairs के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखते रहिए और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस बॉलीवुड एक्टर ने उत्तर प्रदेश में आंख की बीमारियों के बचाव को लेकर अभियान सी नाउ लॉन्च किया है? तो देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अमिताभ बच्चन जी ने। आपको याद रखना है, अभी हाल ही में बॉलीवुड एक्टर अमिताभ बच्चन जी ने उत्तर प्रदेश में आंख की बीमारियों के बचाव को लेकर जो अभियान लॉन्च किया है उसका नाम क्या है? सी नाउ. आपको इसका नाम याद रखना है, इस अभियान का नाम है सी नाउ. देखिए इस अभियान के तहत उत्तर प्रदेश के उन्नाव, लखनऊ, रायबरेली, लखीमपुर खीरी और सीतापुर शहरों में रेडियो, टीवी और सोशल मीडिया आदि के माध्यम से आँखें स्वास्थ्य को लेकर जागरूकता फैलाई जाएगी। तो आपको याद रखना है कि अमिताभ बच्चन जी ने जो अभियान लॉन्च किया उत्तर प्रदेश में उसका नाम क्या है? सी नाउ. तो चलिए आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। जर्मनी तथा किस देश के वैज्ञानिकों की एक संयुक्त टीम स्पेक्ट्रम रोंटजेन गामा नामक अंतरिक्ष दूरबीन लॉन्च करने की योजना बना रही है? तो देखिए इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रूस। देखिए जर्मनी और रूस देश के वैज्ञानिकों की एक संयुक्त टीम स्पेक्ट्रम रोंटजेन गामा नामक एक अंतरिक्ष दूरबीन लॉन्च करने की योजना बना रहे हैं। देखिए यह दूरबीन ब्रह्मांड के त्रिआयामी एक्सरे मानचित्र का निर्माण करेगी और अज्ञात विशालकाय कृष्ण छिद्रों एवं सितारों के रहस्यों को सुलझाने में भी मदद करेगी। तो आपको याद रखना है जर्मनी और रूस देश के वैज्ञानिकों की संयुक्त टीम इस दूरबीन को लॉन्च करने की योजना बना रहे हैं। तो आपको याद रखना है। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन की द वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2019 रिपोर्ट के मुताबिक चीन को पीछे छोड़ते हुए भारत किस वर्ष तक विश्व का सबसे आबादी वाला देश होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 2027 तक। देखिए अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट जारी की गई है, द वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2019। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि 2027 तक भारत चीन को पीछे छोड़कर सबसे आबादी वाला देश हो। अगर हम बात करें भारत की इस समय जो आबादी जनसंख्या है कितनी है, एक सौ सैंतीस करोड़ है और चीन की जनसंख्या इस समय पर 143 करोड़। तो 2027 तक भारत चीन की आबादी को पीछे छोड़ देगा। 2027 के बाद सबसे आबादी वाला देश होगा भारत। इस रिपोर्ट में ऐसा कहा गया है, तो आपको याद रखना है। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में भारतीय जनता पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष चयनित किया गया है?
तो जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता होगा, बीजेपी के अध्यक्ष कौन है? अमित शाह हैं। लेकिन अमित शाह को इस बार भारत का गृह मंत्री बनाया गया है, तो इसलिए संसदीय बोर्ड ने तय किया है कि जेपी नड्डा को बीजेपी का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया जाए। तो जो बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है, किसे बनाया गया है? जेपी नड्डा को बनाया गया है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जेपी नड्डा। देखिए हालांकि जो अमित शाह हैं ये बीजेपी पार्टी के अध्यक्ष बने रहेंगे, इन्हें सिर्फ जेपी नड्डा को सिर्फ कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है, तो आपको याद रखना है। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, किस राज्य में चमकी बुखार का प्रकोप बढ़ता जा रहा है? इस बुखार से मरने वाले बच्चों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। तो जैसे कि आप सभी को पता होगा, बिहार राज्य में चमकी बुखार का प्रकोप बढ़ रहा है, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बिहार राज्य में। देखिए चमकी बुखार यह दिमागी बुखार है, तो आपको याद रखना है। देखिए यह अत्यधिक गर्मी एवं नमी के मौसम में फैलता है। देखिए इसमें एक साल से पंद्रह साल तक की उम्र के बच्चे ज़्यादा प्रभावित होते हैं इस बुखार से, चमकी बुखार से। तो आपको याद रखना है, इसमें अभी तक बिहार राज्य में काफ़ी सारे बच्चों की मृत्यु हो चुकी है, तो ये काफ़ी इस समय हाईलाइट है, तो आपको याद रखना है चमकी बुखार किस राज्य में है इसका प्रकोप, बिहार राज्य में। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के किस ऑलराउंडर ने अपने विश्व करियर की पहली गेंद पर पाकिस्तानी ओपनर इमाम उल हक का विकेट ले लिया? तो जैसे कि आप सभी को पता होगा, जो वनडे विश्व कप 2019 चल रहा है, तो इसमें भारतीय टीम के ऑलराउंडर खिलाड़ी विजय शंकर ने पाकिस्तान के खिलाफ अपने विश्व करियर की पहली गेंद पर ही पहला विकेट लिया। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, विजय शंकर ने। तो आपको याद रखना है। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा मौसम केंद्र निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थापित किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, माउंट एवरेस्ट। आप सभी को पता होगा माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, तो इस पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम केंद्र स्थापित किया गया है। देखिए इसमें वैज्ञानिक जेट स्ट्रीम को समझने और हिमालय पर होने वाले जलवायु परिवर्तन का पता चल सकेगा इस मौसम केंद्र में, आपको याद रखना है। तो विश्व का सबसे ऊंचा मौसम केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? माउंट एवरेस्ट पर। तो आप इसे याद रखेंगे। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में फेमिना मिस इंडिया 2019 का खिताब निम्नलिखित में से किसने जीता है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो देखिए अभी हाल ही में फेमिना मिस इंडिया 2019 का ग्रैंड फिनाले मुंबई में आयोजित किया गया था, जिसमें राजस्थान की सुमन राव ने यह खिताब जीता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सुमन राव ने। तो आपको याद रखना है। देखिए अगर हम बात करें 2018 की मिस इंडिया कौन थी, तो अनुकृति बास थी, और इस बार 2019 की मिस इंडिया कौन है? सुमन राव है। तो आप इसे याद रखेंगे। और देखिए सुमन राव भारत का प्रतिनिधित्व थाईलैंड में होने वाले मिस वर्ल्ड 2019 में करेंगी, तो आपको ये सभी याद रखना है। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में पाकिस्तान सरकार द्वारा आईएसआई का चीफ नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, फैज़ हमीद को। इन्हें आईएसआई का नया चीफ बनाया गया है। इन्होंने आसिम मुनीर का स्थान लिया है। तो आपको याद रखना है। देखिए मैं आपको आईएसआई के बारे में बता दूं। देखिए आईएसआई ये पाकिस्तान की सबसे शक्तिशाली सेना एवं जासूसी एजेंसी है। देखिए जो पाकिस्तान की बाह्य एवं आंतरिक सुरक्षा है उसका जिम्मा आईएसआई के पास ही रहता है। तो इसका नया चीफ बनाया गया है फैज़ हमीद को, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व कप 2019 के मैच में पाकिस्तान के खिलाफ अपना पहला छक्का लगाते ही रोहित शर्मा ने एक भारतीय द्वारा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्के लगाने का किसका रिकॉर्ड तोड़ते हुए अपने नाम कर लिया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, महेंद्र सिंह धोनी। देखिए 2019 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के खिलाफ अपना पहला छक्का लगाते ही रोहित शर्मा ने महेंद्र सिंह धोनी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। देखिए महेंद्र सिंह धोनी ने 531 मैचों में 355 छक्के लगाए थे, जो कि भारत की ओर से सर्वाधिक छक्के लगाने वाले खिलाड़ी थे महेंद्र सिंह धोनी। लेकिन अब इस रिकॉर्ड को रोहित शर्मा ने तोड़ दिया है। रोहित शर्मा ने तीन सौ उनतीस मैचों में तीन सौ छप्पन छक्के लगा दिए हैं। तो महेंद्र सिंह धोनी का रिकॉर्ड अभी हाल ही में रोहित शर्मा ने तोड़ा है कि एक भारत की ओर से सर्वाधिक छक्के लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। तो आपको याद रखना है। तो चलिए आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सत्रहवीं लोकसभा का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ओम बिरला को। आपको इनका नाम याद रखना है, इन्हें सत्रहवीं लोकसभा का नया अध्यक्ष बनाया गया है। ये क्वेश्चन आपको आने वाले एग्जाम में देखने को मिल सकता है। देखिए ओम बिरला ये राजस्थान के कोटा से बीजेपी सांसद है। अगर हम यहाँ पर बात करें सुमित्रा महाजन की, तो ये सोलहवीं लोकसभा की अध्यक्ष थी, यानी कि जो पिछली लोकसभा थी सोलहवीं, उसकी अध्यक्ष कौन थी? सुमित्रा महाजन थी। और भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जी वी मावलंकर थे। और यहाँ पर बात करें मीरा कुमार की, तो ये भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष थी। तो आपको ये चारों नाम याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फीफा अध्यक्ष के रूप में फिर से किसे चुना गया है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जियानी इन्फेंटिनो को। इन्हें अभी हाल ही में फीफा का अध्यक्ष चुना गया है, तो आप इनका नाम याद रखेंगे। देखिए मैं आपको फीफा के बारे में बता दूं, फीफा यानी कि federation international de football association, इसकी पूरी फुल फॉर्म होती है। देखिए इसकी स्थापना 1904 में की गई थी और इसका जो मुख्यालय है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में स्थित है। देखिए फीफा यह एक ऐसा संगठन है जो देश विदेशों में फुटबॉल की प्रतियोगिताओं को आयोजित करता है। अगर हम बात करें 2019 में फीफा रैंकिंग क्या है, यानी कि भारत की रैंकिंग 2019 में क्या है फीफा रैंकिंग में, तो भारत की रैंकिंग 101 भी है। अगर हम बात करें कि प्रथम स्थान पर यानी कि पहले नंबर पर कौन है, तो बेल्जियम है। तो आपको याद रखना है फीफा रैंकिंग में पहले स्थान पर बेल्जियम है और भारत की रैंकिंग 101 भी है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
जून 2019 में शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो देखिए ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी को पता ही होगा पहले से ही, मैं आपके लिए प्रत्येक वीडियो में सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही लेकर आता हूँ। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बिश्केक किर्गिस्तान में। देखिए ये इस संगठन का उन्नीसवां सम्मेलन था। तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? जून 2019 में बिश्केक किर्गिस्तान में। देखिए मैं आपको बता दूं वर्तमान में इस संगठन में आठ देश शामिल हैं, जिसमें देखिए इसकी स्थापना मैं आपको बता देता हूँ पंद्रह जून 2001 में की गई थी इसकी स्थापना। उस समय पर इसमें छः देश शामिल थे, लेकिन 2017 में भारत और पाकिस्तान इसमें शामिल हुए। तो इस समय इस संगठन में कितने देश शामिल हैं? आठ देश शामिल हैं। तो आपको याद रखना है। देखिए इस संगठन का जो मुख्यालय है बीजिंग यानी कि चाइना में स्थित है, तो आपको याद रखना है। तो आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। 2019 में चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित होगा? तो देखिए जो 2019 में चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है ये 28 और 29 जून को कहाँ पर होगा? ओसाका जापान के शहर में होगा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा ओसाका जापान में। तो आपको याद रखना है। अगर हम बात करें कि पंद्रहवां कहाँ पर होगा जो आने वाला है 2020 में, तो रियाद सऊदी अरब में होगा। अगर हम बात करें तेरहवां यानी कि 2018 में कहाँ पर हुआ था ये जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, तो ब्यूनस आयर्स में हुआ था अर्जेंटीना में। तो आपको याद रखना है जो 2019 में ये कहाँ पर होगा? ओसाका जापान में होगा। तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2019 में भारत की रैंकिंग क्या है? यानी कि 2019 में शांतिपूर्ण देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ इकतालीसवां। आपको याद रखना है इस रैंकिंग में भारत की, भारत का स्थान क्या है? एक सौ इकतालीसवां है। अगर हम बात करें कि प्रथम स्थान पर यानी कि सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है, तो आइसलैंड है। तो आपको याद रखना है। तो दोस्तों चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। तो आज का क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के मूल अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? और साथ ही बताना है कि भारतीय संविधान में मूल अधिकारों की संख्या कितनी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना है। तो दोस्तों पहले ही मैं भारतीय संविधान के ऊपर कई वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप उन वीडियो को देखना चाहते हैं तो उन वीडियो को देख सकते हैं। ये क्वेश्चन भी मैंने पहले आपको कई बार करवा करवाया है, तो आप हमारे पहले की सभी वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना, ताकि हम आपके लिए आगे कंटिन्यू इसी प्रकार का वीडियो ला सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।